Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna news. Remdesivir और Oxygen के लिए कतार में लगा Indore अब एक नई लाइन में खड़ा होने को विवश है। दो दिन से बेबसी की ये कतार नगर निगम के बाहर लग रही है। ये वो लोग हैं जिनके परिजन कोरोना संक्रमण से अपनी जिंदगी हार गए और अब सिस्टम के आगे खुद हारते नजर आ रहे हैं। निगम का दफ्तर खुलने के दो दिन में दो सौ से ज़्यादा लोग वहां पहुंच चुके हैं। ज़्यादातर की एक ही गुहार है, परिजन के मृत्यु प्रमाण पत्र में सुधार कर मौत का कारण कोरोना लिख दीजिए। कोई सुनने को तैयार नहीं है। कई के प्रमाण पत्र में दूसरी भी ढेरों गलतियां हैं। लोगों का कहना है कि लंबी लाइन में लगने के बाद सुधार के लिए आवेदन किया तो कर्मचारी ने photocopy पर ही सुधार करके दे दिया। ओरिजिनल मांगा तो दो दिन बाद आने को कहकर टाल दिया। उधर भीड़ बढ़ते देख निगम अफसरों ने एक कर्मचारी को जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र कार्यालय के बाहर ही कुर्सी लगाकर बैठा दिया। उसने बाहर ही आवेदन लेकर लोगों को रवाना कर दिया। हद ये भी है कि घंटों तक लाइन में लगने के बाद भी निगम अफसर इसे नकारने में लगे हैं। अपर आयुक्त अभय राजन गांवकर का कहना है कि मुझे दो दिन पहले ही यहाँ का प्रभार मिला है, इस बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। कोरोना लिखने से साफ मना किया। जितेश लांडरे ने बताया, मेरी दादी कमलाबाई की मौत कोरोना से हुई। तीन सौ ग्यारह ऐप में आवेदन से मिले मृत्यु प्रमाण पत्र में सरनेम गलत लिखा है, मौत का कारण भी नहीं लिखा। सुधार के लिए आवेदन दिया तो कोरोना लिखने से साफ मना कर दिया। सुनील कुमार ने बताया, उनकी मामी अतिबाई की मौत कोरोना से हो गई थी। सर्टिफिकेट में नाम पते सहित कई गलतियां थीं। शिकायत की तो बोले उनके नज़दीकी रिश्तेदार को लाओ, मजबूरी में उनके बुजुर्ग बहन को लेकर आया। निगम ने Indore तीन सौ ग्यारह ऐप पर मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करने के लिए सुविधा देने का प्रयास किया, पर इससे उल्टा लोग परेशान होकर विभाग के चक्कर काट रहे हैं। किसी का नाम गलत लिख दिया गया तो किसी का पता सही नहीं था, किसी के पिता का नाम ही बदल दिया तो किसी के गांव का नाम अधूरा था। इन गलतियों को सुधरवाने के लिए भी लोग परेशान हो रहे हैं।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports.